राजसमन के केलवताना चेत्र के च्छापर खेड़ी से एक मानुता सर्वसार करने वाली गटना सामने आई हैं च्छापर खेड़ी नदी के पास एक दस दिन के बालक को कपड़े में लपेट कर किसी अग्यात लोगों ने फेग दिया जिसके कारण उसको हलकी चोटे आई हैं वहीं पुल्य के पास से गुजर रहे ख्याली लान मजदूर नहीं वहाँ पर बच्चे को देखा तो 108 को सुचना दी जिस पर ललित कुमार 108 EMT दुवारा आर के चिकेसाले पहुचाया गया जहां पर उसको प्रात्मिक उप्चार देखा सिसु वार्ड में बर्ति किया गया वहीं मेडिकल प्रक्सिक्षन के बाद डॉक्टर ने उससे स्वस्त बताया है मेडिकल स्टाफ दुवारा केलवा पुलिस को जानकारी दे दी गई है केलवा पुलिस मामले की जाज में जुटी है एक बच्चा लाएं है 108 स्टाफ से चापर खेड़ी केलवा थाने में की मिला है और अभी वह भरती कर लिया है अभी उसके वाइटल वगरा सब स्टेबल है और संबदी थाने को अमने इंफॉर्म कर दिया है और ट्रीट्मेंट चालू कर दिया है कि अच्छे किस तरह के चोट हो गया हलकी चोट है उसके फेस पे और उसके कंदे पर और बाकी स्वस्थ है किते दिन का हो सकता है यह बचा दस से पंदरा दिन के बीच में हो सकता है कि क्या नाम आपका मेरा नाम जलीट कुमर इसारी है मैं एम टी पत पर एक सौट पर श्यवा दे रहा हूं एक सौट पर पहुना है कि छापर केडी नदी पर से साथ दिन का बच्चा पड़ा हुआ है तो हम पाइलर सगनलाल गमिती और हम दोनों गए वहां मोके पर देखा वह सारी संक्या में लोग एकटे गए तो और बच्चा जो रागीर ख्याली लाल जा रहा था तो उसने देखा इसके बाद तो जग्तित दिन ने फोन किया जो तो हम वह मोके पर जाके बच्चे को लेकर आया है और इसको भी आरके बच्चा जिन्दा है स्वस्त है मात मेल है कितने दिन का बता है लोगों ने बता है साथ दिन का लेकिन यह 15 दिन का लग रहा है